सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ आमोदिनी का पाठ संख्या दो के प्रश्न अभ्यास करेंगे, जो हमने पढ़ा था मम यात्रावृतम्। तो प्रश्न उत्तर देखिए। प्रश्न एक का का है, आराधना किमर्थम आगरा नगरम अगच्छत? आगरा, आराधना किस लिए आगरा नगर गई? तो आरा, उत्तर हो जाएगा, आराधना ताजमहल दर्शनार्थम ताजमहल दर्शनार्थम आगरा नगरम अगच्छत। ध्यान से सुनेंगे। अगला है, केशवः कुत्र अगच्छत? केशव कहाँ गया था? तो उत्तर हो जाएगा, केशवः स्वमातुला गृहम चमोली जनपदम। क्या है? स्वमातुला मातुला गृहम चमोली जनपदम अगच्छत। अगला प्रश्न है, हरिपैड़ीम केन माध्यमेन अगच्छन? हरिपैड़ी किस के द्वारा गए? तो हरिपैड़ी त्रिचक्रिका वाहनेन अगच्छत। ठीक है, हरिपैड़ीम त्रिचक्रिका माध्यमेन अगच्छन, त्रिचक्रिका। ठीक है, घ है, ध्वनि विस्तार विस्तारकेण किम अशृण्वन? ध्वनि माइक से क्या सुना? तो ध्वनि विस्तारकेण गंगा स्तुतिम अशृण्वन। ठीक है, गंगा स्तुतिम अशृण्वन। अगला है, हरिद्वारे कानि प्रमुख मंदिराणि सन्ति? उत्तर हो जाएगा, हरिद्वारे मनसा देवी, चंडी देवी, दक्ष प्रजापति, माया देवी आदि प्रमुख मंदिराणि सन्ति। ठीक है, चंडी देवी, मनसा देवी, दक्ष प्रजापति, माया देवी आदि प्रमुख मंदिराणि सन्ति। तो इस प्रकार आप ये उत्तर कर लेंगे ध्यान से ने सुनकर। प्रश्न नंबर दो देखिए, इसमें लंग लकारस्य रूपाणि दृष्ट्वा अधोलिखित धातूनां रूपाणि लिखत। ये लंग लकार अर्थात भूतकाल के ये धातु रूप दिए गए हैं। ठीक है, कौन सी धातु के? गम धातु को, गम को गच्छ आदेश हो जाता है। ठीक है, तो इसका बनता है, जैसे आप जानते हैं संस्कृत भाषा में तीन वचन, ठीक है, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन होता है एवं पुरुष भी तीन होते हैं। ठीक है, तो अगच्छत, अगच्छताम, अगच्छन, अगच्छ, अगच्छतम, अगच्छत, अगच्छम, अगच्छावह, अगच्छामः, इस तरीके से ही बना है ना। तो इसमें जैसे गम धातु है तो इसमें सर्वप्रथम आगे आ उपसर्ग आ गया और पीछे ये प्रत्यय इसके साथ लगे हुए हैं। तो उस वैसे तो इसमें अलग प्रत्यय जुड़ते हैं, तिप तस जी सिप तस था, इस तरीके से। पर हम यहाँ पर समझने के लिए इसको किस तरीके से, जैसे आ उपसर्ग सभी में जुड़ जाएगा और अत आताम अन, अह अतम अत, अम आवह आमह, इस प्रकार इनके साथ ये जुड़ गया। जैसे गच्छ में आ तो अगच्छ, अत अत जुड़ गया तो अगच्छत, फिर अगच्छ ताम जुड़ गया तो अगच्छताम, और अन जुड़ गया तो अगच्छन, इस तरीके से बनेगा। तो इसमें हमने हस, पठ एवं लिख, ठीक है, वद, नी, क्रिय और खाद, इन धातुओं की भी इसी प्रकार रूप लिखने हैं। तो यह ज़्यादा हो गए, तो इसमें से आप एक तो ये लिखा हुआ है, इनमें से दो और आप लिख लेंगे, ठीक है, और बचे हुए मैं आपको आपकी क्लास में करवा दूंगा, ठीक है। तो इसमें से आप कोई भी हस हो गया, पठ हो गया, लिख हो गया, ये सामान्य रूप में चलते हैं। जैसे अहसत, अहसतम, अहशन, अहस, अहसतम, अहसत, अहशम, अहसाव, अहसाम, ठीक है। वैसे अपठत, अपठताम, अपठन, अपठ, अपठतम, अपठत, अपठम, अपठाव, अपठामः। वैसे अलिखत इसी प्रकार चलेगा। वैसे वद से अवदत, नी से अनयत, नी से क्या बनेगा? अनयत, अनयताम, अनय, अनयन, अनय, अनयतम, अनयत, अनयम, अनयावह, अनयामह, ठीक है। इस तरीके से क्री से अकरोत, अकरुताम, अक्रुवन, अकरो, अकृतम, अकुरुत, अक, अकुर्वम, अकुर्वा, अकुर्वाह, अकुर्मः, इस तरीके ये शब्द रूप बनेंगे। और आगे खाद से अखादत, अखादताम, अखादन, अखादः, अखादतम, अखादत, अखादम, अखादावह, अखादामः, ठीक है। इस तरीके से ये बनेंगे। तो आप ऊपर दी गई धातु में से किन्हीं दो धातुओं के लंग लकार में ये शब्द रूप लिखेंगे, ठीक है बेटा। अगला प्रश्न है हमारा, उदाहरण के अनुसार अक्त्वा प्रत्यय जोड़कर नूतन पदम नए पद की रचना कीजिए। यथा गम धातु में अक्त्वा जोड़ने से गत्वा, ये अक्त्वा प्रत्यय का अर्थ क्या है? जा करके, ठीक है, करके, करके इसका अर्थ निकलता है। तो जैसे जा करके, तो आगे देखो पट में अक्त्वा जोड़ने पर पठित्वा, ठीक है, पढ़ करके। खेल में अक्त्वा जोड़ने पर खेलित्वा, हस में अक्त्वा जोड़ने पर हसित्वा, चल में चलित्वा, नी में, अब इसको ध्यान से सुनेंगे, नी में अक्त्वा जोड़ने पर नीत्वा, क्या शब्द बनता है? नीत्वा, नीत्वा क्रिया बन। लिख में लिखित्वा, दृश्य में दृष्ट्वा, क्या? दृष्ट्वा, अब इसमें मूर्धन्य सा हो जाएगा, ठीक है, दृष्ट्वा। और पत में पतित्वा, क्या बन जाएगा? पतित्वा। एक बार मैं दोबारा बोल रहा हूँ, पठित्वा, खेलित्वा, हसित्वा, चलित्वा, नीत्वा, लिखित्वा, दृष्ट्वा, पतित्वा। ठीक है बेटा, अब आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अधोलिखितानि वा, वाक्यानि घटनाक्रमानुसारं लिखत। जो हमने अभी पाठ पढ़ा था तो उस में जो घटना थी उसको क्रमबद्ध रूप से लिखिए। ठीक है, तो इसमें पहले आप देखेंगे गा, गा तो क्या है? मम नाम अभिनव, मेरा नाम अभिनव है। फिर खा जाएगा अहम अष्टम्याम कक्षायाम पठामि, मैं आठवीं कक्षा में पढ़ता हूँ। ठीक है बेटा, फिर आ जाएगा क, श्रीमन अहम ताजमहलम दृष्टुम आगरा नगरम अगच्छम। श्रीमान मैं ताज ताजमहल देखने के लिए आगरा नगर गया। फिर आ जाएगा घ, फिर स्व यात्रावृतम संक्षेपेण श्रावय, अपना यात्रा वृत्तांत संक्षेप में सुनाओ। फिर इसके बाद आ जाएगा ग, तत्र अहम ध्वनि विस्तारक यंत्रेण मनोहराणीं गंगा स्तुतिम अशृण्वन। ठीक है, वहां हमने ध्वनि विस्तारक यंत्र से गंगा स्तुति सुनी। फिर लास्ट में आ जाएगा च, द्वितीये च दिने हरिद्वारतः ऋषिकेशम अगच्छाम, और दूसरे दिन हम हरिद्वार से ऋषिकेश गए। तो इस प्रकार ये क्रम क्या हो जाएगा? गा, खा, का, घ, गा और च। ठीक है, तो समझ गए आप लोग क्या क्रम है? गा, खा, का, घ, गा एवं च। ठीक है, अब है अनुवाद। संस्कृते अनुवादम कुरुत, संस्कृत में अनुवाद कीजिए। पहला है मैं हरिद्वार से देहरादून जाता हूँ, तो मैं के लिए अहम, मैं के लिए क्या आता है? अहम, और जाता हूँ के लिए गच्छामि। ठीक है, आज और हरिद्वार से देहरादून, तो से अलग होने अर्थ में पंचमी विभक्ति का प्रयोग है, तो बन जाएगा, ध्यान से सुनना सभी, अहम हरिद्वारात, हरिद्वारात ताहलंत है, हरिद्वारात देहरादूनम गच्छामि। ठीक है, अहम हरिद्वारात देहरादूनम गच्छामि। अगला, अहम, मैं घर से विद्यालय जाता हूँ। अहम गृहात, क्या? गृहात विद्यालयम गच्छामि। ध्यान से सुनना। अगला है वयम नैनीताल, हम, अगला क्या है? हम, तो बन जाएगा वयम नैनीतालात रुद्रप्रयाग अगच्छम, अगच्छामः। ठीक है, क्या बन जाएगा? अगच्छामः, गए, भूतकाल की क्रिया है ना, और हम के लिए आ जाएगा वयम बहुवचन में। वयम नैनीतालात रुद्रप्रयाग अगच्छामः। क्या बन जाएगा? वयम नैनीतालात रुद्रप्रयाग अगच्छामः। घा देखिए, वह पढ़कर लिखता है, तो बन जाएगा सह पठित्वा। अभी आपने अक्त्वा प्रत्यय जोड़ा था ना, सा पठित्वा लिखति, सा सह विसर्ग लग जाएंगे सा पे, सह पठित्वा लिखति। ठीक है बेटा। अगला है मैं कक्षा आठ में पढ़ता हूँ, तो मैं के लिए अहम अष्टम्या, अष्टम्याम कक्षायाम पठामि। अहम अष्टम्या, अष्टम्याम कक्षायाम पठामि। ठीक है, मैं आठवीं कक्षा में या कक्षा आठ में पढ़ता हूँ। ठीक है, अगला है मैं अपने मामा के घर चमोली जनपद गया, तो इसका हो जाएगा अहम, मैं अपने, अपने के लिए क्या, स्व मामा के घर मातुलः, मातुलः गृहम चमोली जनपदम अगच्छत, अगच्छम, सॉरी। तो इसका बन जाएगा, ध्यान से सुनना, अहम स्वमातुल गृहम चमोली जनपदम अगच्छम। ठीक है, अगच्छम। ठीक है, तो इस प्रकार आप इन्हें प्रश्न नंबर दो, तीन एवं पाँच को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में सुंदर लेख में करेंगे। और प्रश्न नंबर जो फोर ये चार है, इसको आप केवल इसके आगे नंबर डाल देंगे और इसको आप कॉपी में नहीं करेंगे। ठीक है, तो धन्यवाद।